नमस्कार परम आदर्निय दादी प्रकाश्मनी जी की इस मृतियों के इस महा सागर में आप सभी का पुनहा सागत है आदर्निय दादी जी जिनकी गुर्मत ताएं कोशल उनकी कुशलता कितना बखान किया जाए कितना जाना जाए फिर भी कम लगता है इसलिए कहते थे अंदाज था उनका सबसे जुदा भोली थी सूरत और मोहक अदा आखों से करती थी जादू था वो तभी तो खुद उन पर फिदाता खुदा ऐसी खुदाई शमा जिनकी इस्मृतिया जब जब आखों के सामने आती हैं दिमाग में आती हैं एक अलग सी रोशनी का एहसास कराती है और वो जिन्होंने उनके साथ अंगसंग समय गुजारा उनको उठते बैठते चलते अपने कारोबार को करते अपनी तपस्या साधना को करते देखा उन आत्माओं का परहमसा भाग्य है उस सागर के कंटे पर आये चलते हैं जानने के लिए परहम आदरनी दादी जी की जीवन की कुछ और बहुत ही एहम बाते आज हमारे पास स्टूडियो में आए हैं ब्राता सूर्य जी जिन्होंने अपने जीवन के 47 वर्ष लंबा काल आदरनी दादी जी के साथ गुजारा है हर पल उनको देखा है समझा है जाना है आईए उन से जानते हैं कि उनकी नजर में दादी प्रकाश मनी जी क्या थी क्या इस मुर्तियां लिए बैठे हैं वो अपने अंदर ब्राता जी आपका स्वागत है आदरनी दादी जी की इस मुर्तियों के सागर में हम पिछले कहीं दिनों से लहर आ रहे है आज हमारा परम सभागे कि आप जो उनके अंग संग रहे हैं बहुत लंबे काल रहे हैं जै सब्सक्राइब करते हैं जैसा आप कह रहे थे वह एक ऐसी महानात्मा थी जिस पर खुदा महरवान था हमने इनाखों से बाबा को उनको बहुत प्यार करते और सम्मान देते हुए देखा कहनी की बात अलग होती है कहानिया सुना देते हैं कि अभू बिनादम के परिस्ता आ कि वह तो परमात्मा के लिए संफॉन रूप से रेडिकेटिट थे ही लेकिन जैसे भगवान उन पर कुर्वान था तो बहुत आकर्शित करती थी वह मुझे याद आ रहा था जब आप कह रहे थे तो जब हम यह नहीं आये थे तो ग्यान अम्रत में एक बहुत सुन्दर अं बहुत प्रसंद सदा चेहरे पर मुस्कान यह वर्नंद की गई हमने तब तक देखा नहीं था उनको जब देखा तो पाया सच मुझ वह कितनी लाइट है कितनी खुशनुमा है और उसको कभी यह तो फीलिंग ही नहीं कि मैं चीफ हूं बलकि यह फीलिंग के मेरा परिवार ह और मुझे प्यार देना है तो मैं कुछ कहानिया सुनाओंगा तो मुझे सेवा मिली कुछ समय के बाद किचन में मैं तो खाना पीना बनाना जानता नहीं था तो चिंदी भोजन कुछ गलतियां करे रोज और दादी आए और हमें दर लगे दादी कुछ कहेगी लेकिन यह व तो डालना भूली गे अच्छा देखो ऐसे करना चाहिए हमने कभी जब हम बिल्कुल चोटे थे और भूले करते थे किचन में कुछ जला दिया कुछ गिरा दिया कुछ तोड़ फोड हो गई दादी जी कितना प्यार देती थी और वो चीच बहुत प्यार से हमें कहती थी कह ताती जी की दूसरे चीच जो मुझे बहुत आकर्शित करती रही और जिसने सचमुच मेरे जीवन में बहुत बड़ी उपलब्दी कराई और जिसको हमां ध्यात्म में कहते हैं पतिंद्री सुख एक अलोकिक सुख इस्वरी सुख तो यह तो यह सुख योग से मिलता है और मनुष्य जब देवान से मुठ होता है तो यह सुख की अनुभूती में चलता है तन्तु दादी का इस्वरी महवाक्य सुनाने का तरीका जिसको मुझे कहते हैं दादी जी जब क्लास में आती थी और मुझे सुनाती थी तो ऐसा लगता था जैसे भगवान स्वयम हम से बाते कर रहा है वो पढ़ रही है यह नहीं देव फिलिंग में ले चलती थी हमें उसी तरफ तो यह बहुत ही एक सुन्दर बात थी इस मुर्ली के समय एक घंटा रोज मुझे इस्वरी सुख का बहुत गहरा आभास रहा और उसका कारण था दादी जी के स्रेस्ट वाइब जाहे सामने 200-500 हैं या 10-20,000 हैं कि लोग जैसे एकाग्र चित्थ हो जाते थे उनकी बाते सुनकर बोली उनके मुझे सुनकर यह मेरे जीवन की मैं समझता हूं बहुत बड़ी उपलब दी रही और जब से वो गई मैं सच कहूं तो मैंने इस चीज को मिस्ट किया तो खेर ल चोटे थे कुछ नहीं को आता नहीं था किचन का नेक्स्ट और दादी का रून था अच्छा चाय पीने मुहीं आ जाती थी आप है अपना हिलास लिए हुए धर्म से चाय ली मुहीं बैठके पी रही है कि चन तो हमारे बड़े बड़े चोटे तो नहीं जैसे घरे लू तो हम जस्त उनकी उपस्थिती को एंजोय करने लगे और एक चीज विशेस लुप से नौट की मैंने कि जैब वो हमारे पास आ जाती थी और आती थी शुरू में पांच बार एक दिन में आती थी थोड़ा कीचन बड़ा किया थोड़ा दूर हो गया एक कारो बार बढ़ ग सब ठीक चल रहा है तो मैं जो बात कह रहाता हूं यह थी कि उनका आना और माहौल खुशी से बर जाना कि जैसे सब काम करने वालों में एक नई अनर्जी का उत्वन हो जाना यह बहुत बड़ी चीज़ थी नहीं तो कहीं कोई भी चीफ पहुंचता है मालो किसी कंपनी का डायरेक्टरी या मैंने डायरेक्टर चक्क्र लगा रहा हूं सब डोड़े डोड़े और वहीं चीज मुझे ख्याल में आ रही थी कि जिसे चीफ थे दादी जी और आम तहर प प्यार रहता था दादी जी से मेरा पर्सनल अनुभव यह था कि मुझे दादी जी को देखकर यह लगता था कि यह महानात सारे इस महानियत को समावती है और नो डाउट किचन मतलब फूड डिपार्टमेंट भोजन बहुत बढ़ी वस्ता होती है कि इसमें 2-4 लोग नहीं 25,000 लोग भोजन कर रहे हैं तो मुझे यह रहता था कि उन्होंने हमें यह रेस्पोंसिबिलीटी दी है तो हम उन्हें बिल्कुल निश्चिंत रखें ताकि उन्हें पता है कि मैं वहां हूं तो द्यार केरफ्री निश्चिंत बिल्कुल कोई चिंता ने सब काम परफेक्ट अच्छी तरह से संपन्न हो जाएगा तो उनका प्यार और उनकी इस तरह की जो हमारी प्रती अटिट्योट्स थे और जो खुशी का माहूल पैदा करती थी यह हमारे मन में गहरी जिम्मेदारी की भावना को जागरित कर देती थी तो यह बहुत सुन्दर चीज मैंने उनके हमें मुझे एक बात और याद आ रही थी हम बहुत बीजी रहती थी हमें तो मिलने जाना ही होता था शुरू में दादी आठ से दस पत्र लिखती थी तो कभी मानलो 9 बजे हमें काम हुआ दादी से और हम जाके बाहर बैठे दादी देखती तरह सुरी आया आया और फिर हमे मैं कह दिया है कि भले ही मैं पत्र लिख रहे हूं तुम्हें कुछ भी काम हुआ करे तो मैं आ जाए कर बीच में मैं बता दूंगे यह बहुत बड़ी बात थी हम देखते थे दूसरा वेक्ति कुछ काम में बीजी और कोई चला जाए तो गैं क्यों आगे ताइम नहीं लिय दादी आओ आओ क्या काम है बोलो यह बहुत बड़ा अपनापन था जिसके कारण दादी ने सब के दिलों को जीत लिया और यह कैसी चीज है कि जो एकति सब के दिलों पर राज करने लगे उसके लिए सब कुर्बान हो जाते हैं तो हम सब के मन में रहता था कि हम ऐसा अपन सब्सक्राइब नहीं यह बहुत बड़ी चीज हमने से कि एक व्यक्ति बहुत सुन्दर अनुभव मेरे पास उनके लिए हैं बड़ी बड़ी बाते तो बहुत लोगों ने की होंगी है मैं कुछ ऐसी चीज कहता हूं जो किसी महान व्यक्ति की और एक सफल प्रसासक की या ए जानती थी उसको यह नहीं होता था यह थोटा आगे बढ़ गया वह कहती थी तुम सब और इस में जitनी योग्यात्माइं होगी जितने अच्छे एकाली समालने वाले गुनुमान कलाउंस सब्दन लोग होगे यह हमारे महान दैवी परिवार मतिरी मोअरे तो सब को आगे वढ़ाना सब के गुनों को एप्रीशियेट करना बहुत बड़ी क्वालिटी थी मुझे याद है मुझे उन्होंने रात्री क्लास की जिम्मेदारी दी थी कभी बादसाद 84 की है और जैसे ही में क्लास कराने गया तो सबसे पहले दादी आवे थी सामने के सोफ तो मैं देखता था कि चोटों को आगे बढ़ाना कितनी बड़ी क्वालिटी उटके अंदर थी दूसरों की योगिताओं को सम्मान देना उनको विक्षित करना मैं समयता हूं यह अनूपमता अलोकिकता उनके जीवन में थी मुझे कुछ बहुत बढ़ी चीज भी कहनी है ज दादी जी ने माहमन लेश्वरों के सन्यासि और गुरुओं के बहुत अच्छे संभेलना योजित किया सबके दिल को वह बहुत जीत लेती थी सबसे पहले हमारे पास आये थे स्वामी प्रकासा माहमन लेश्वर परसित थे ततकालीन वह और थोड़ा उनको विरोध भी था जाके बहुत बहुत बार मुझे का आने के लिए मैं आगया अगले दिन सबेरे जब उनको क्लास में बुलाया कि आई ये कुछ प्रवचन की जी हमारी सबाब अठी है हमारा बड़ा होल है तो उन्होंने आते ही क्या कहा कि मैं तो ब्रमा कुमारीच के विलकुल विरोध में था रात जब आप सब सो गए थे मैं आपके आश्रम की गल्यों में अकेला घूमा और मैंने जिस श्यांति का यहां अनुहव किया वो श्यांति तो देवताओं को भी एप्राप्ठ है हम सब तो सन्न होगे कहा आज से मैं आपक दादी ने फटापट कहा साथी वेन को जाओ राकी लाओ और दो मिंट में राकी आगई उनको राकी बांदी और उनको उनको उसमेह मामनलेस्वर्ट क्योंकि वो जैसे चीफ था इन सब का उसक्षमें यह सभी माहमनलेस्वर्ट हमारे बहुत क्लोज आ गए तेक सुन्दर बात और मैं कहना चाहता हूँ हमारा साथ महमनलेस्वर्ट का संब्मेलन हुआ यह बात 87-88 की है तो दादी जी सभी माहमनलेस्वर्ट को खुद साथ लेकर अपन आस्रम दिखा रही थी और भाई-बहने साथ थे तो जब एक इस नौल में जा रहे थे तो एक इसके बाद उसने अपना नुभव सुना जब सब वापिस आकर बैठे कि आज दादी जी जब हम सब को लेकर जा रही थी तो मैंने जान बुझकर दादी का हाथ पकड़ा था और दादी का हाथ पकड़ते ही मेरे अंदर प्योर वाइब्रेशन सागे और मैं तो बस मैं यह क हाथ से पवित्र वाइब्रेशन निकल रहे थे तो यह थी दादी के चरित्र की सबसे बड़ी व्योटी यह उनकी परस्नल्टी थी जिन्होंने उनको एक सफल प्रसासक बनाया जिन्होंने उनको महान बनाया और जिने देखकर सब को लगता था दादी हमारी है बहुत प्या हमें देखता था जैसा मैंने कहा कि उनको यह फीलिंग कभी नहीं थी कि मैं चीफ ब्रह्मा कुमारिज हूं जबकि उनका नाम था कितने मेडल उनको मिले थे डॉक्ट्रेट की उपादी मिली थी लेकिन उनको सदा रहता था यह सब तो उपर से हो रहा है हम तो उसकी लेकिन उनके प्रशासन में ये था कि मैं इस परिवार कीार की बड़ी हूं जैसा कि परिवार में 25 और एक वेक्टिव बड़ा हो अब उस वेकटिव परड़ेंड इपेंड करेए उनका परिवार कैसा चलता उसक्षित वां स्वार्थ बढ़ता है या लोगों में विन-वि हुं हम से पूछा करती है क्लास में और दादी से असंतु बोलो यह परिवार बैठे हैं कि चाहिये तो बोलो 20,000 की सभा बैठी है और दादी पूछ रही है और लोग है रहान हो रहे हैं कि दादी सब तो क्या बोलेंगे क्या खाएंगे लेकिन लोग भाव और होगे यह देखकर बहुत पढ़ेली के लोग सामने बैठे उसमें कुछ प्रोफेसर्स बैठें साइकोलोजिस बैठें चेत्रों से आए हुए बड़े-बड़े लोग एक्सपर्ट्स बैठे हैं तो यह की एड्मिनिस्ट्रेशन की सब को बांध लेने की अब देखे जब इतना प्यार को व्यक्ति दे दे तो उसके प्रती तो लोग सब कुछ नियोचावर कर देगे तो यह बहुत बड़ी चीज मैंने उनमें पाई सब सब दुस्ट हो हमारे परिवार में कोई नाराज नहों को चोटी मोटी चीज के कान असंतुस ना हो तो यह सब दादी की बहुत बड़ी विशेश्टाएं थी जो मैंने उनके जीवन में देखी यह तो वह बहुत बड़ी योगी नहीं योग बहुत सुन्दर किया करती थी रोज सबेरे उठकर आत्मिक स्वरूप उनके ललाट पर सेज चमकता था सदाही जो बहुत लोग देखते थे तो मैंने अपना बहुत लंबा काल इस जीवन का उनके साथ विताया और मैं घर महसूस करता था कि वह हमें पहले बाबा के साथ रहने का मौका मिला और दादी जैसी महान आत्मा के साथ और मैं तो यह कहा करता था देख कि एक और बात कि किसी महान व्यक्ति को वहीं पैचान सकता है जो स्वेम महान हो नहीं तो दूसरे महान व्यक्ति की लोग अपनी अनुसार कमियाई ढूनने लगें लेकिन जो सुप्सिंग रश्टा है जिसने अपने बुद्धि को बहुत रिफाइन किया वह दूसरों की मा आप आ सकते हैं तो मैं रोज ही उनके पार जाता था और रोज ही बहुत अच्छी हमारी मुल्ली चला के आई दादी तो कुछ अच्छी दो-पांच मिन्ट बाते भी होती थी और फिर कुछ कामकाज की बाते तो हम तो बहुत ही सोभाग साली हैं जो यसी महान आत्मा के साथ इतना बड़ा एड्मिनिस्ट्रेटिव लेवल पर व्यक्ति जब काम करता है तो कई तरह की समस्याएं भी सामने आती हैं इतने सारे लोग हैं उनका कोई आपसी मन मुटाव ठकराव जो उनके सामने आता है था वो किस तरह से हैंडलिंग करती थी उसको यह तो देखिए इत कर आए हुए लोग और हमारे हां तो यह बहुत बड़ी चीज है कि अनेक लोगों ने अपने जीवन को डिकेट कर दिया समध्पित किया है तो जैसे उनकी जिम्मेदारी सब दादी जी के ऊपर थी चीफ होने के नाते वो जैसे उनकी घरजियन होई उन सब का ख्याल रखना थो उसमें कई तरह के लोग होने कारण कई तरह की समस्वाड़ाए की समया रूप से आती थी थी हने लिया लेह सिल और प्रिल्ट समयATH श्वाल सब करता थी सब की बाते सुनती थी ठीट नेने पर कहुंचती थी और क्योंकि उनके पास ज्यान और इस्वरिये जो योग अभ्यास है हमारा राजयोग उसका बहुत ज़्यादा बल था उनका ये लक्स होता था किसी के प्रती अन्यायन हो जाए और सबसंतुस्त होने यह जानती है कि दूसरा वेक्टिया संतुस्त होगा चाहिए फिर भी उसको भी वह इतना प्यार देती थ करती थी कि तुम्हें भी चेंज होना है और यग में बहारी तरफ से बहुत ज़्याद बाधाएं आती थी कुछ ऐसे तक्व होते हैं संसार में जो किसी अच्छे कारिये का विरोध करते हैं कुछ स्वार्थ उनके बीच में आ जाता है अपनी स्वार्थ को पूरा नहोते द और दो-चार बार इसी साधनाय कराने पर हम देखते थे कि वो समस्या समाथ हो जाती थी तो बहुत बॉल्डली बहुत अपने शिव बाबा पर विश्वास रखते हुए और धहरिये वत्थ होकर सबका ख्याल रखते हुए वो समस्याओं का समधान करती थी इसलिए उनको समाज का कोई ऐसा वेक्ति कोई ऐसा तब का जो उनके सामने प्रतक्ष आकर के विरोध का स्वर उंचा उठाया हो पिर दादी जी ने उसको किस तरह से हैंडलिंग के कोई ऐसा एक्सपिरियंस आपके प्रतक्ष तो नहीं आ है पर मुझे याद है 73 में दिली में हम लोगों क सबसे पहला बड़ा प्रोग्राम वा ओल इंडिया लेविल का तो अरिय समाज की अध्यक्स सारे भालत के राज गोपाल साल वाला कहते थे उनको बहुत ही मंतरन भीजवाई दादी मतलब वो लोग ग्रमा कुमारी के एक्दम अपोजीट हुआ करते थे नाम भी नहीं सुनन लेकिन दादी की सुब भावन है नहीं बुलाओ यह देखे तो सही कि जिसको आप अपोज कर रहे वाकिन है क्या तो बहुत बुलाने के बाद भी नहीं आये दादी ने बेहनों का एक ग्रुप भेजा सोगाते लेगा टोली लेकर और उनको निमंतरन दिया और वो क्योंकि गुद्धिमान व्यक्ति थे बड़े थे देखा भई यह बहने हैं इतना सम्मान दे रही है तो आगे और फिर उन्होंने सारा गुद्ध देखा घंटों हमारे मीच में रहे और फिर वह ठीक हुए उनकी बावनाय बदल गई तो यह कैसी चीज हमने देखी थी कि ऐसे व्यक आपने जीवन में इतने वर्षों में महसूस किया कोई ऐसी बात मैसा जो आपको यह कहती हो कि दादी मेरी है इस बात से मैं जबी भी इसको ख्याल में लाओं या मेरे दिमाग में आ जाए तो मेरे रोम खड़े हो जाते हैं वह एक ऐसा काल इसमें बस मुझे यह लगे कि य मेरी मा है हमारे लिए उन्होंने अपने द्वार इस तरह ओपिन रखे थे जब हमें किश्चीर की ज़वत हो जब हमारे पास कोई व्यक्तिकत जीवन में भी समस्या आ जाए तो वह हमारी है हम सीधे जा सकते थे यह मतलब अनेक अनुफ़ हो गए थे जीवन में और यह सभी बहनों के भी अनुफ़ हो गए थे जीवन समर्पित होती थी कहके भेजती थी कि तुम्हारे साथ है कभी भी कुछ हो जाए तो दादी के पास चले आना दादी तुम्हारी मा है तो हम लोग भी ऐसा ही मान लोग कोई टब्यट कराब हो गई हमें कोई विशेस फेसिलीटी च यहिस्ताए करना है नहीं जाना है हमारी बीमारी बहुत बरती जा रही है काम्सध्원 के तुम मेडिकल वाले सब्सक्राण देए तो हमारी थी सजेगी उनके पास चले जाते थे नहीं के वह भूब 92 और इसको बोम्बे भी मित के लिए इस तो नहीं परदान दी नहीं करो को उसमें बाबा ने शुरू कराया हुआ था कि कोई बीमार हो मक्कन खिलाओ तो दादी में बहुत यह जादा था जिसके कहां सबको लगता था दादी हमारी है और हम आराम से दिना हिचक के उनके पाथ चले जाते थे तब में और अब में अब जब दादी जी की स्मृतियां हमारे पास शेश हैं तो किस तरह से मिस्स करते हैं एक अच्छी बात आपने पूछ ली है क्योंकि अभी दादी जान की हमारे बीच में हैं जो चीफ हैं लेकिन वो क्या बहुत बुज़र गया है तबियत भी उनकी काफ तो अब तो इस तरह है कि हम सब क्योंकि बड़े भी हो गए हैं वो चीजे हमने भी अपने जीवन में सीख ली हैं अब हम चोटे बच्छे तो नहीं रहे जिनको किसी और की पालना की ज़रुदत हो अब तो हम यह सोचते हैं कि जो पालना उन्होंने हमें दी वही पालना हम स दादी जी के द्वार सदा खुले रहते थे और लोग अपनी बात लेकर उनके बाद जाते थे और सब समधान लेकर आते थे और वैसा नहीं है तो टोटल बदली गया लेकिन हम जानते हैं यह तो इस वरिये कारिये उपर से कंट्रोल है इसलिए कोई दिक्कत किसी काम में होत सुनते हैं श्रमन होता है और सुनने वाले पहुंच जाते हैं तो यह कहते हैं कि जैसे हम वहां पहुंच कहते हैं हम महसूस कर रहे थे कि हम भगवान के साथ हैं और उसके संग में हम नाच रहे हैं रास मना रहे हैं गा रहे हैं सुख प्या रहे हैं वर्तवान समय यही इस् निस्ठा इतना समर्पन इतनी परवरिश देने की भावना ये इश्वर की रचना में हो सकती है इसलिए ये कहवत शायद उनके उपर पूरी तरह चरितरार्थ होती है कि तुझे देखकर जगवाले पर यकीन ही क्यों कर होगा और जिसकी रचना इतनी संदर वो कितना संदर होगा दादिर जी की समर्तियों के इस महा सागर में हम सनान करते रहेंगे आज के इस संदर से वक्तवे में हम यहीं विराम लेते हैं बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं आदरनी ब्राता सूरे जी का जो हमारे साथ आकर के आज इतने सुन्दर हमारे साथ इस मृतियां साजहा की है धन्यवाद नमस्कार